जय हिंद। मैं आरपी सिंह आप सभी का एक बार आज फिर हार्दिक स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। आज के एपिसोड की खास बात यह है कि हम एक नए स्कूल में हैं, वो है मॉडर्न इंटरनेशनल स्कूल सेक्टर 19 द्वारिका में, जो कि 2005 में बना। तो मैं आज इस विशेष प्रोग्राम में आपका स्वागत करता हूं और साथ ही मैं अभी मैं यही कह सकता हूं कि बच्चे जो हैं देश का, जैसा मैं कहता आया हूं, भविष्य हैं। और आज क्योंकि मुझे अभी कुछ अध्यापकों ने बताया कि ये लोग अपने स्कूल में जो प्रेयर होती है उसमें वो जय हिंद से शुरू करते हैं, तो मैं एक बार कोशिश करता हूं कि बच्चे पूरे ज़ोर से सब लोग जय हिंद करें और उसके बाद हम आगे के प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। जय हिंद। बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे धन्यवाद नहीं कहना चाहिए, लेकिन हम सबको प्राउड होना चाहिए कि हमारे बच्चे अपने देश के बारे में, अपने हिंदुस्तान के बारे में एक बहुत अच्छे नोट से अपना दिनचर्या शुरू करते हैं। तो देर ना करते हुए सबसे पहले मैं यहाँ के चेयरमैन श्री बी एन निगम जी से का इंट्रोडक्शन कराना चाहता हूँ। निगम जी बीच में बैठे हुए हैं और वो यहाँ के चेयरमैन हैं। फिर उसके बाद मैं अपने बाएं साइड बैठी प्रिया माथुर जी हैं, उनके बगल में सीमा जे सिंह हैं। फिर मेरे साथ डॉक्टर श्री किशन जी बैठे हुए हैं, जो कि सीनियर, बहुत ही सीनियर कंसल्टेंट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं। रुचिका गुप्ता जी हैं, उनके बगल में बैठी हैं सिमी रंजन जी। फिर उसके बाद दिनेश कुमार जी हैं, फिर अनुज कुमार जी हैं और उसके बाद नवीन गुलाटी जी हैं, फिर जयश्री केपी जी हैं, और फिर लास्ट में जो हमारे साथ बहुत ही ख़ास विषय को पढ़ाते हैं और बहुत देर से शायद वो सोच रहे हों कि मैं भूल गया, लेकिन फिजिक्स को कौन भूल सकता है। हमारे मिश्रा जी, एस एन मिश्रा जी बैठे हुए हैं, जो कि आपको एक बहुत ही ख़ास महत्वपूर्ण विषय के बारे में बताएंगे। शुरुआत करते हैं चेयरमैन साहब से कि वो दो शब्द बोलें।
जय हिंद का जो स्वर है वो आपने, हमारे बच्चों ने, सबने मिलके कहा। ये हमेशा हमें जीवन को आगे की तरफ अग्रसर करता है और आगे बढ़ाता है। तो ये हमें दिमाग और दिल के अंदर रखना चाहिए कि जय हिंद का मतलब हमेशा हमारा हिंदुस्तान सबसे टॉप नंबर वन के ऊपर रहा है, रहेगा और आएगा आने वाले टाइम में। तो मैं इसके लिए सबसे पहले यही चाहता हूँ। और इसी तरीके से ये 2005 के अंदर modern international school sector 19 Dwarka new Delhi के अंदर मैंने और मेरी पत्नी सुषमा जी स्वर्गीय हो, हो चुकी हैं, लेकिन उनका और मेरा मिशन एक ही था कि छोटे से छोटे बच्चों को पूर्ण रूप से तरीके से शिक्षा दी जाए, जिससे कि हर बच्चा जो है दिमाग एक रखता है, लेकिन श्रेणियां अलग-अलग होती हैं, कोई कहीं होता है, कोई कहीं होता है, और उसके अंदर माँ-बाप के हिसाब से और पड़ोसियों के हिसाब से हर तरीके से वो आगे बढ़ता है। और दिमाग के अंदर कई बार माँ-बाप भी नाराज़ होते हैं बच्चे के ऊपर, कभी टीचर्स भी नाराज़ होते हैं और कभी पड़ोसी और श्रेणी वाले भी नाराज़ होते हैं। ऐसा नहीं है, दिमाग सबका ऊपर वाले ने एक सा दिया है। हमें दिमाग का इस्तेमाल सही तरीके से अगर हम करते हैं तो क्यों नहीं आगे बढ़ सकते हैं। इसका एक सीधा साधा उदाहरण है कि हमारे राष्ट्रपति जी और प्रधानमंत्री जितने भी आए, नीचे की श्रेणी से भी आए और ऊपर की श्रेणी से भी आए, लेकिन सब टॉप की पोजीशन में गए। हमें उनके तरफ एक ये उदाहरण अपने दिल और दिमाग में रखना चाहिए कि हम किसी से कम नहीं हैं, हम आगे तक बढ़ सकते हैं और बढ़ना चाहिए हमें। तो इसके लिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि स्कूल से तो शिक्षा मिलती ही मिलती है और लेनी भी चाहिए। उसके अंदर हर तरीके के हमारे अध्यापक अध्यापिकाएं जो काम कराती हैं और हमारा ध्यान उस तरफ बढ़ते हुए और टॉप रिजल्ट लाते हैं। वैसे भी मेरे स्कूल का रिज़ल्ट इसी वजह से अच्छा रहा कि मैंने कभी भी बच्चों को ये नहीं कहा कि बेटा तुम्हारे नाइन्थ क्लास के अंदर कितने नंबर आए हैं, मैं तुम्हें साइंस नहीं दूंगा।
या मैं तुम्हें आर्ट्स नहीं दूंगा, नहीं। मैंने कहा जो बच्चा, मैंने अपने प्रधा प्रधानाध्यापिका को ये साफ कहा है कि कोई भी बच्चा नाइन्थ के बाद अगर कोई सा भी सब्जेक्ट मांगता है, साइंस हो या आर्ट्स हो, उसको वही सब्जेक्ट दो। उसके अंदर कभी भी ये मत सोचो कि इसके नंबर कम है। क्यों? उसकी वजह भी ये है कि हम एक श्रेणी से नीचे से जो उठते हैं तो क्या हमें पीछे रहना चाहिए? नहीं। इसी तरह मिडिल क्लास वाले जो हैं वो उठते हैं तो क्या हम ऊपर नहीं जा सकते? हमें जाना चाहिए, ऊपर तक जाना है, क्योंकि दिमाग है हमारे पास। और इसी तरीके से ऊपर वाले भी जाते हैं। अब सीधा सा एक एग्जाम्पल लेते हैं कि first prime minister of India Jawaharlal Nehru ji पैदा हुए, बड़े उसके अंदर हुए, लेकिन second prime minister of India हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी जो थे वो दूसरी श्रेणी के थे, लेकिन वो भी प्रधानमंत्री बने और खूब नाम पैदा किया वर्ल्ड के अंदर। और, और आज जो हमारे नए प्रधानमंत्री आज की तारीख में हैं वो कौन है? आप सब बोलो कौन है वो? नरेंद्र मोदी। उन्होंने भी वर्ल्ड के अंदर नाम पैदा कर लिया, हिंदुस्तान का नाम, और उसके लिए आगे बढ़े हैं। और उसको जितना भी हम उन्होंने ये सोचा है कि हमारा हिंदुस्तान कभी किसी से कम नहीं है, हमें आगे बढ़ना है और हर लाइन के अंदर चलना है, सबसे ज़्यादा हर फील्ड के अंदर उतरना है, तो वो उतार रहे हैं। और हमारा जो हर व्यक्ति, हर बच्चा उस तरफ आगे बढ़ेगा तो एक दिन ऐसा आएगा कि लोग हमारे हिंदुस्तान को सबसे पहले मानेंगे कि भाई वहाँ पे चलो, वहाँ पे हमारा जो भविष्य है बहुत अग्रसर होगा।
मैं निवेदन करता हूँ प्रिया माथुर जी, जो डायरेक्टर हैं इस स्कूल की, वो कुछ शब्द बोलें।
जैसे कि हमारे चेयरमैन सर ने कहा कि हर बच्चा बहुत ही यूनिक होता है, उस तरीके से आ, मेरा भी ये मानना है कि हर बच्चा यूनिक तो होता ही है और अगर उसे प्यार से समझाया जाए तो कोई भी बच्चा ख़राब नहीं होता। हम कई बार ये सोचते हैं कि हम डांट करके बच्चों को समझा सकते हैं, बट मेरा मानना इसका बिल्कुल ऑपोजिट है, क्योंकि अगर हम बच्चों को प्यार से समझाते हैं तो वो समझ उनकी ज़िंदगी में लाइफ लॉन्ग रहती है। हर बच्चा ज़रूरी नहीं कि एकेडमिक में ही अच्छा हो, कुछ बच्चे स्पोर्ट्स में अच्छे होते हैं, कुछ बच्चे क्रिएटिव में अच्छे होते हैं। अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से लाइफ स्किल्स और अदर स्किल्स को ऐड करने को बोला गया है, बट नॉर्मली स्कूल्स में क्या होता है कि एक स्किल सब्जेक्ट्स को पकड़ा जाता है और उस स्किल सब्जेक्ट को लेकर के सारे बच्चों को वही सिखा दिया जाता है। तो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं हम उसी चीज़ में आ रहे हैं कि हम एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पकड़ करके सबको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं।
आने वाले नए सेशन में हम एक नया इम्प्लीमेंट कर रहे हैं जिसमें इंडिविजुअल बेस्ड स्किल लर्निंग होगा। उसमें आपको 10 स्किल सब्जेक्ट्स का ऑप्शन दिया जाएगा, जिसमें से 5 स्किल सब्जेक्ट्स आप अपनी चॉइस के चूज़ करेंगे। उसके लिए एक लैब सेटअप हो रहा है और आप इंडिविजुअली अपने इंटरेस्ट के हिसाब से वो स्किल को लर्न करेंगे, क्योंकि मेरे हिसाब से जब बच्चा अपना मनपसंद चीज़ पढ़ता है तो वो उसमें अपना 100% देता है और हमेशा खुश रहता है। इसके अलावा हमारे स्कूल में मॉरल वैल्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंस रखती है, how to respect elders, because आप अकेडमिकली जितने भी अच्छे हों, अगर आपको रिस्पेक्ट देनी नहीं आई तो मेरी नज़रों में वो इंसान कहीं ना कहीं uh, कम रह जाता है। तो अगर आप एक अच्छे इंसान बन सकते हैं तो ज़िंदगी में आप ज़रूर आगे बढ़ सकते हैं।
अब मैं अपने अगले पैनलिस्ट सीमा जे सिंह, जो कि आपकी प्रधानाचार्य हैं। प्रधानाचार्य अगर देखें तो एक तरह से माँ होती हैं और वो आपको जो भी बताती हैं वो आपके भले के लिए है। आज भी मैं उनसे ये निवेदन करता हूँ कि वो कुछ समय या कुछ वर्ड आपको दें।
आजकल की एजुकेशन सिस्टम को देखते हुए जो भी चेंजेस हुए हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से, मेरे को एक तरीके से थोड़ा सा लगता है कि काश ये सब चेंजेस हमारे टाइम पे हुई होती तो हम भी आज बहुत कुछ और भी कर सकते। एक डिजिटल एरा जो स्टार्ट हुआ है कोविड के बाद में या कोविड के दौरान, सबसे पहले तो वो हमारी डायरेक्टर मैडम ने हमें रास्ता दिखाया, क्योंकि जब कोविड आया था तो हम बहुत आ, समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे क्या चीज़ करें, पर उस टाइम पर इस बात पे शायद सारे बच्चों को तालियां बजानी चाहिए अपने टीचर्स के लिए और डायरेक्टर मैडम के लिए, क्योंकि जो उन्होंने वक्त निकाल के बच्चों का साथ दिया, बच्चों को कभी जो बच्चे इतने फ्रीली बाहर रहते थे और उनको एक तरीके से मोबाइल उस टाइम पे हम लोग बोलते थे कि ये बड़ी ख़राब चीज़ है, बट टीचर्स ने जैसे बच्चों को एंगेज किया और कई बारी तो बच्चों के साथ साथ उनके पेरेंट्स को भी एंगेज करके रखा था, वो एक बहुत बड़ी मेरे टीचर्स का योगदान रहा है एजुकेशन में। और उसके बाद में जब वापस स्कूल आए, वो भी एक बहुत बड़ी चीज़ थी, क्योंकि वापस स्कूल में उनको ट्रैक पे लाना बच्चे शायद नहीं समझे, बट हम टीचर्स के लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट था, क्योंकि वो एक तरीके से वापस से उनको इंट्रोड्यूस करना क्लासरूम एजुकेशन से। अब तो खैर टीचर्स मेरे इतने ज़्यादा सपोर्टिव हो गए हैं कि वो बच्चे को हर तरीके से, कभी आजकल DELHI में आपने देखा है कभी ऑनलाइन स्टार्ट कर देते हैं, <laughs> कभी ऑफलाइन होता है, तो हमारे स्कूल के टीचर्स कभी भी नहीं पीछे रहे हैं, अपने बच्चों के लिए जो बनता है उन्होंने करा है।
और इसके बाद में जो ये एजुकेशन सिस्टम जो चेंज हुआ है, इट हैज़ मल्टी डिसिप्लिनरी हो गया है। अब बच्चे के लिए ये नहीं है कि उसको साइंस में वही पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन पढ़ना है, वो बहुत डिफरेंट चीज़ें विद फिज़िक्स भी पढ़ सकता है। बट फिज़िक्स यस, जैसे सर ने बोला है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है बच्चों के लिए, क्योंकि वो हर चीज़ में बच्चों को हेल्प करता है। चाहे आप फ्लाइंग भी कर रहे हो, वैसे तो आजकल बच्चे फ्लाइंग भी करते हैं बिना साइंस सब्जेक्ट के, पर ये सब चीज़ें जो आजकल जो नया दौर चला है, ये आजकल ही पॉसिबल है। और मैं सोचती हूँ कि अगर बच्चे थोड़ा सा हमारी तरफ या पढ़ाई की तरफ अगर ध्यान दें, और वो बहुत कुछ कर सकते हैं आगे जाके, एक बहुत यूज़फुल सिटीज़न बन सकते हैं सोसाइटी के लिए, जो कि शायद पहले तो बड़े रिस्ट्रिक्टेड टॉपिक्स होते थे, स्ट्रीम्स होती थी जो आप कर सकते थे। एंड पहले आ, हम शायद आर्ट्स को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं देते थे, पर अगर हम आज देखें तो एक 96% वाला भी आर्ट्स की तरफ जा रहा है और एक लोअर परसेंटेज वाला शायद साइंस की तरफ जा रहा है। तो एक तरीके से आपका जो पैशन है, आजकल बच्चा जो चाहता है, जो पढ़ना चाहता है, जिसमें उसकी एप्टीट्यूड है, वो ही कर सकता है।
तो अब मैं अपना जो हमारे साथी डॉक्टर श्री किशन जी हैं उनसे मैं निवेदन करता हूं कि वो इस पूरे प्रोग्राम की रूपरेखा और साथ ही आप क्यों यहाँ बैठे हैं इसके लिए वो कुछ आपको बहुत ही कम शब्दों में बताएं।
जहाँ तक हम प्रोग्राम की बात करते हैं तो हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में जो अमेंडमेंट आए हैं, higher education, multiple platform of higher education, skill education, vocational courses, so इनमें क्या-क्या चेंजेस आए हैं, किस तरीके से ये हमारे लिए बेनिफिशियल है, क्या डिस्टेंस और रेगुलर एजुकेशन हम लोगों के लिए उचित मार्गदर्शन है या नहीं है, हम इन सब बातों पे डिस्कस ज़रूर करेंगे कि जैसे जैसे हमारे पैनलिस्ट अपनी बातें रखते जाएंगे और आप लोगों की तरफ से क्वेश्चंस आते जाएंगे तो हम इन एक एक क्वेश्चंस को क्लियर करेंगे। अगर मैं एनईपी को क्लियर करूंगा तो कहीं ना कहीं मैं आप सर के द्वारा कहे हुए शब्दों की मर्यादा को लांघ जाऊंगा और मैं काफ़ी समय इस पे लगा दूंगा। तो बेटर ये है कि आप लोगों की तरफ से वो क्वेश्चंस आएँ और हम उस पर बात करें। थोड़ा सा मैं क्रिप्स कर देता हूँ कि मल्टीपल प्लेटफॉर्म की बात है कि हम एजुकेशन अपनी ट्वेल्थ के बाद हायर एजुकेशन रेगुलर मोड में लें या डिस्टेंस में लें या ऑनलाइन में लें, तो इन सब चीज़ों को क्लियर करने के लिए हम आपके क्वेश्चंस का वेट करेंगे। बट मैं ये बता देता हूँ आप लोगों को कि ये सभी मोड यूजीसी की तरफ से अप्रूव्ड हैं, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भेद नहीं है कि रेगुलर वाले को प्रायोरिटी मिलेगी, डिस्टेंस वाले को नहीं मिलेगी।
दूसरी बात, सर की बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि इन्होंने वो औपचारिकता रखी ही नहीं, वो बाउंड्री सेट ही नहीं की कि कौन बच्चा किस लेवल पे मार्क्स के बेस पे जाएगा। उन्होंने सारा ग्राउंड ओपन किया आप लोगों के लिए और ये सबसे बड़ी बात होती है कि आप किस एरिया में बेस्ट कर सकते हैं, ये आपकी वीकनेस और स्ट्रेंथ आप जानते हैं। तो आप लोगों को इस स्कूल में ये मौका मिला कि आप किसी भी स्ट्रीम में जिसमें आपका इंटरेस्ट है उसमें आप जा सकते हैं और आप अपना अच्छा कैरियर बना सकते हैं। यही कंटिन्यू प्रोसेस में आ, मैडम ने, डायरेक्टर मैडम ने भी ऐड ऑन किया कि जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एम्फेसाइज कर रही है स्किल एजुकेशन की तरफ, कि सिक्स ऑनवर्ड बच्चों को स्किल एजुकेशन की तरफ ले जाया जाए, क्योंकि हमारी जो कंट्री है उसका स्किल एजुकेशन का परसेंटेज बहुत लो है। अगर मैं बताना चाहूँ तो मात्र दो परसेंट है जो स्किल एजुकेशन का। सो, आप मानिए कि सिंगल डिजिट में स्किल एजुकेशन का होना क्या हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा, या हम अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर पाएंगे, एंटरप्रेन्योर बन पाएंगे? उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए अर्ली स्टेज पे, जैसे डायरेक्टर मैम ने कहा कि स्किल एजुकेशन से रिलेटेड जो इंडिविजुअल आपकी नीड है या आपकी चॉइस है या आपका पैशन है, उसकी तरफ भी उन्होंने फोकस किया है और अपने स्कूल में उस तरीके के कुछ प्रोग्राम्स यहाँ पे कराने की वो कोशिश में है और बहुत जल्दी उसको स्टार्ट भी कर देंगे। तो इसकी नीड हमें क्यों पड़ेगी कि हम ऐसा क्यों करें, हम एजुकेशन ही क्यों ना लें? तो ये आपको समझना होगा कि एजुकेशन मात्र हमारा एक ग्राफ है एजुकेशन को अपग्रेड करने का, बट अगर हमारे पास स्किल एजुकेशन या वोकेशनल कोर्सेज की हमारे पास नॉलेज है तो हम रेडी टू वर्क होते हैं, हम अपना कोई भी बिजनेस कर सकते हैं या हम किसी भी इंडस्ट्री में जाने के लिए रेडी होते हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलती है, प्रायोरिटी पे आपको रखा जाता है क्योंकि आप स्किल्ड हैं, आपने वो वोकेशनल कोर्सेज किए हैं जो उस इंडस्ट्री से रिलेटेड है। तो इन सब चीज़ों के लिए आपके स्कूल में बेहतर विकल्प दिए जा रहे हैं। हम लोगों के माध्यम से आप जैसा भी क्वेश्चन आप पूछना चाहें अपने कैरियर से रिलेटेड, उसके लिए हम लोग यहाँ पे हैं और डेफिनेटली हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों की क्वेरीज को क्लियर करें। और आप से रिक्वेस्ट ये रहेगा कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन फॉर्म करके रखें। जब आप अपने पैनलिस्ट को सुन रहे हैं तो उस दौरान आप ध्यान रखें कि कोई भी किसी प्रकार का हेजिटेशन ना रखें। तो आप क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पूछें और मैं चाहूँगा कि आप इस पैनल में बैठे हुए सभी पैनलिस्ट को ध्यान से सुनें और उस तरीके से अपने क्वेश्चंस फॉर्म करें।
जयश्री केपी जो साइंस पढ़ाती हैं, बेसिकली स्पेशलाइजेशन उनका बायोलॉजी है, उसके बारे में मैं उनसे निवेदन करता हूं कि प्लीज़ वो बताएं।
काफ़ी बच्चों को आजकल मेन एम क्या है, वो डॉक्टर बनना चाहिए। और इसी में कुछ बच्चा सपोज़ वो नीट क्लियर करेंगे तो भी उसको भी ये डाउट होता है हम आगे क्या करेंगे। और कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी स्कोप होता है बायोलॉजी में, बट यही है बायो एक टफ सब्जेक्ट है, उसमें मार्क्स मिलना भी बहुत मुश्किल है। और हमारे स्कूल में सर ने ऑलरेडी बताया था, कोई भी बच्चों, किसी भी बच्चों को साइंस स्ट्रीम चाहिए तो सर हमेशा वो बच्चों को वो साइंस दे, देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे उनका करियर में भी देखते हैं। और बायो का बच्चों के लिए मैं बोल रहे हैं आपको क्या क्या डाउट है वो पूछ सकते हैं, मैं आपका डाउट क्लियर कर सकते हैं।
हमारे जो फिज़िकल एजुकेशन के जो हमारे सर हैं मिस्टर दिनेश कुमार, उनसे मैं कहता हूं कि वो फिज़िकल और हेल्थ एजुकेशन के बारे में बताएं।
फिजिकल एजुकेशन जो एक सब्जेक्ट है वो ऐसा सब्जेक्ट है कि जिसके साथ हम सारे सब्जेक्ट को काउंट कर सकते हैं, क्योंकि एक हमारे पैदा होने से लेके जो हमारी जर्नी स्टार्ट होती है पैदा होने से लेकर, वो जर्नी में हमें अपने अपनी बॉडी को हमेशा कैरी करना है, तो उसे हेल्दी कैसे रखना है, उसे फिट कैसे रखना है, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ हेल्थ एजुकेशन ये ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें इस बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में बताता है। और अभी तो एजुकेशन की जो नई पॉलिसीज़ आ रही है उसके अंदर स्पोर्ट्स से रिलेटेड कैरियर ऑप्शन, भरमार कैरियर ऑप्शन है, जिसके जिसके लिए हम लोगों को सिर्फ थोड़ा हार्ड वर्क करके अपने आप को हेल्दी रख सकते हैं, अपने आसपास के एटमॉस्फेयर को हेल्दी रख सकते हैं और अपने कैरियर के लिए हम लोग बहुत बहुत ऊंची ऊंची उड़ान को छू सकते हैं। ये सिर्फ पॉसिबल है फिजिकल एजुकेशन में। इससे रिलेटेड आप बच्चों के जो भी क्वेश्चन क्वेरी हो वो आप मेरे से पूछ सकते हैं।
अब मैं अपने नेक्स्ट पैनलिस्ट नवीन गुलाटी जी जो कॉमर्स पढ़ाते हैं, उनसे मैं आग्रह करता हूं कि वो कॉमर्स के बारे में बताएं।
इसमें कॉमर्स में बहुत सारी फील्ड्स हैं जो मैं स्पेशली आपको फोकस कराना चाहता हूँ। उसमें है कि आप ट्वेल्थ के बाद सीए मतलब चार्टेड अकाउंटेंट, सीएस मतलब कंपनी सेक्रेटरी, सीडब्ल्यूए मतलब कॉस्ट एंड वर्क अकाउंटेंट। उसके अलावा आप ग्रेजुएशन की फील्ड में जाएं तो बीबीए, बीबीएस, B F I A, B B E आप कर सकते हैं। और इसके अलावा कॉमर्स में एक और भी साथ में आपके, आप कह सकते हो कि आप पैरेलल दो कोर्स भी करते हुए चल सकते हैं, एक प्रोफेशनल और एक ग्रेजुएशन। जैसे सीए है तो सीए के साथ आप बी बी कॉम ऑनर्स कर सकते हैं। अगर आप सी एस कर रहे हैं तो सी एस के साथ आप बी कॉम प्रोग्राम कर सकते हो, और अगर आप सी डब्ल्यू ए कर रहे हैं तो उसके साथ आप बी कॉम प्रोग्राम उसके साथ भी आप कर सकते हो। आ, बाकी और भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमर्स के साथ करी जा सकती हैं। जैसे आप ग्रेजुएशन के साथ, कॉमर्स में ग्रेजुएशन के साथ आप होटल मैनेजमेंट कर सकते हैं।
अब मैं चलता हूँ सिमी रंजन जी के पास, जो इंग्लिश पढ़ाती हैं, तो इंग्लिश के बारे में वो आपको कुछ बताएंगे।
आप सबको इंग्लिश का ज्ञान तो होना ही चाहिए। इंग्लिश में कैरियर भी बहुत ज़्यादा बनते हैं। आप उसमें अगर अंग्रेज़ी पढ़ के आप ट्वेल्थ के बाद आप चाहें तो आजकल न्यूज़पेपर जर्नलिज्म, आप मास कम्युनिकेशन कर सकते हैं, आप ऑब्वियसली टीचर बन सकते हैं, कॉलेज में प्रोफेसर बन सकते हैं। आप कोई भी एग्ज़ाम इंग्लिश के बिना पूरा होता ही नहीं है। इंग्लिश तो आपको चाहिए ही चाहिए, उसमें ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन, ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। चाहे आप आईएएस का एग्ज़ाम ले लीजिए, यूपीएससी के एग्ज़ाम्स ले लीजिए, और भी कोई भी। मास कम्युनिकेशन आजकल बहुत अच्छी फील्ड है जिसमें, जिसके माध्यम से आप हमें सुन रहे हैं, ये भी टीवी और न्यूज़ की दुनिया। इसके लिए मास कम्युनिकेशन का कोर्स कर सकते हैं। उसके लिए बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं, वहाँ से कर सकते हैं। हाँ, स्पोकन इंग्लिश सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उसी से शायद आजकल हमारी पर्सनैलिटी उसी से बनती है। तो हम सबको ये विषय ज़रूर पढ़ना चाहिए और बोलना तो सीखना ही चाहिए सभी को। जब तक आप बोलेंगे नहीं, चाहे जैसा भी गलत भी कब बोल रहे हैं, आपके फ्रेंड्स, आपके टीचर्स आपको करेक्ट करेंगे, लेकिन आप अगर बोलेंगे नहीं तो सीखेंगे कैसे?
अनुज कुमार जी से मैं निवेदन करता हूं कि वो अपने विषय के बारे में कुछ आपको जानकारी दें।
यह सब्जेक्ट एक ऐसा सब्जेक्ट है पॉलिटिकल साइंस, मैं समझता हूँ कि यदि इसको कोई ना पढ़े तो उसकी नॉलेज हमेशा अधूरी रहती है। पॉलिटिकल साइंस एक वो सब्जेक्ट माना जाता है जो कि हर व्यक्ति के हर फील्ड को ज़रूर टच करता है। तो मेरे अनुमान के हिसाब से मेरा अपना एक्सपीरियंस ये ज़रूर कहता है कि जब तक एक व्यक्ति पॉलिटिकल साइंस के बारे में, कोई भी स्टूडेंट है, अगर वो पॉलिटिकल साइंस के बारे में नहीं नॉलेज रखता है तो मैं मानता हूँ कि उसको समाज के बारे में भी पूरी नॉलेज नहीं हो पाती है। बेसिकली पॉलिटिकल साइंस एक वो सब्जेक्ट है जो कि आप पूरे हिंदुस्तान के अंदर, हमारे राज्य के, हमारे देश के विभिन्न राज्यों से आप देखेंगे तो हर प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो आईएएस करके निकलते हैं, सिविल सर्विसेज, आई थिंक वो पॉलिटिकल साइंस को ही लेके चलते हैं। पॉलिटिकल साइंस को लेकर के आप अपने करियर को बहुत अच्छा बना सकते हैं। हर साल हमारे देश में संघ लोक सेवा आयोग, जिसको कि इंग्लिश में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन कहते हैं, एवरी ईयर हमारी सिविल सर्विस के एग्जाम कंडक्ट करता है, जिसके द्वारा आप आईएएस के लिए, आईपीएस के लिए और आईएफएस के एग्जाम को क्वालिफाई जरूर कर सकते हैं। और पॉलिटिकल साइंस को पढ़ने से एक जागरूक व्यक्ति जरूर बनता है, एक जागरूक वोटर बनता है। किस प्रकार से हमें अपनी, हमें अपनी जो है सरकार को कैसे नियुक्त करना चाहिए, किस प्रकार से सरकार निर्वाचित होती है, ये हर व्यक्ति को, हर स्टूडेंट को जरूर पता होना चाहिए, तभी हम एक अपनी जागरूक सरकार बना सकते हैं। तो पॉलिटिकल साइंस एक वो सब्जेक्ट है जिसको हम राजनीतिक शास्त्र कहते हैं हिंदी में, हर बच्चे को ज़रूर पढ़ना चाहिए। कुछ बच्चे जो मैंने अपने अनुभव के हिसाब से देखा है, जो कि कॉमर्स लेते हैं, साइंस लेते हैं, उनको इतनी नॉलेज पॉलिटिकल साइंस के बारे में नहीं हो पाती, लेकिन मेरा उनको भी ये ज़रूर अनुमान है, मेरा उनको भी ये जो है कहना है कि वो ज़रूर से ज़रूर पॉलिटिकल साइंस को के विषय के बारे में अपनी नॉलेज ज़रूर रखें।
मैं मिश्रा जी से निवेदन करता हूँ कि वो फिजिक्स के बारे में बताएं।
अभी आपने सुना कि फिजिक्स के बारे में कई बार बहुत सारी प्रशंसाएं कर दी गई और सच्चाई भी यही है। फिजिक्स की अगर हम हिंदी में बात करें तो इसे कहते हैं भौतिक शास्त्र, जो आपके हर कदम पर आपके साथ है। जब आप चलते हैं तो फिजिक्स है, उसके बिना आप चल नहीं सकते। यह स्वतः भी काम करता है और मशीन के द्वारा भी काम करता है। आपके घर में, आपके आसपास हर जगह फिजिक्स है। आज जो मैं बोल रहा हूँ और आप तक जा रहा है, जो मोबाइल है, सारी फिजिक्स की ही देन है। ये जो सेमीकंडक्टर डेवलप हुआ उसके बाद मोबाइल आ गया है और हम देख रहे हैं कि दुनिया कितना एक दूसरे के करीब आ गया है, फिजिक्स की देन है। एक बहुत छोटी सी एग्जांपल मैं क्लास में भी कई बार इस चीज़ को आप लोगों को बताता हूँ। जब घर में बहनें, माँ चूड़ियाँ पहनती हैं, उस पहनाने के तरीका में भी फिजिक्स है, जिसे हम वेक्टर और टॉर्क के रूप में बताते हैं फिजिक्स में। दिवाली पर आप पटाखे चलाते हैं, फुलझड़ियाँ होती हैं, उसमें से जो चिंगारियाँ हम देखते हैं वो क्या होता है? वो इलेक्ट्रॉन होता है और उसमें भी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आता है, वो भी फिजिक्स है। फिजिक्स के बिना ये दुनिया, ये प्रगति संभव ही नहीं है। जो सूरज, उसके तरफ, उसके सारे प्लैनेट्स, ये सारे चीज़ों को फिजिक्स ही गवर्न करता है। इंजीनियरिंग, उसका बैकग्राउंड फिजिक्स है। और आजकल तो मैं ये कहने लगा हूँ कि मेडिकल साइंस, ये it is basically medical engineering. Medical field का हर चीज़ फिजिक्स पर आधारित है, लेकिन उसकी पढ़ाई मेडिकल साइड में होता है और बाकी जो फील्ड है उसकी पढ़ाई इंजीनियरिंग साइड में होता है।
अब हमारे साथ सिर्फ एक पैनलिस्ट बची हैं, रुचिका जी, जो कि आपको अपने विषय से संबंधित कुछ बातें बताएंगे। रुचिका जी।
मैं बच्चों को छठी भाषा यहाँ पे पढ़ाती हूँ, उसका नाम है फ्रेंच। जैसे कि आप लोग को पता है कि जो फ्रेंच एक ऐसा विषय है कि जो बच्चे लेना इतना पसंद करते हैं, लेकिन उनको ये नहीं, ये नहीं पता कि फ्रेंच लेने के बाद उसका यूज़ क्या होता है। अगर आप लोग फ्रेंच भाषा सीखते हैं बेटा, उसमें आप लोग बाहर दूसरे देशों में भी जाके यात्रा भी कर सकते हैं और बहुत सारी नॉवेल्स, किताबें, ऐसी ऐसी बहुत सारी जानकारी हैं कि जो आप लोग प्राप्त करेंगे। अगर आपको फ्रेंच भाषा में कुछ भी दिक्कत है या कुछ भी बात पूछनी है तो आप मेरे से संपर्क करें।
कोई भी भाषा, चाहे वो फ्रेंच हो, इंग्लिश हो, कोई भी हो, जैसा मैं पहले भी कह चुका हूँ, बहुत इम्पॉर्टेंट है। और यहाँ जैसा कि आपने बताया कि पांचवी भाषा है, तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि आपको इन भाषाओं के बारे में पूरा ज्ञान इस स्कूल में दिया जा रहा है। अब आज का समय है एक विश्राम लेने का। कल इसी प्रोग्राम में आगे क्या हुआ यहाँ, उसके बारे में आपको हम कल आगे दिखाएंगे। पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।